दोस्तों, किसी भी मोबाइल को कैसे अपडेट करते हैं इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूं। मोबाइल को समय समय पर अगर आप अपडेट करोगे तो कभी भी हैंग नहीं करेगा, हमेशा नया जैसा रहेगा, ना कभी स्लो चलेगा। यहां तक कि गेम खेलते समय आपको अच्छे से अच्छे परफॉर्मेंस मिलेंगे। तो अपने मोबाइल को समय समय पर अपडेट करोगे। कई लोगों के फोन में अपडेट आ जाता है पर अपडेट ही नहीं करते। अब भाई अपने मोबाइल को अपडेट नहीं करोगे ना तो भाई आपका फोन हैंग तो करेगा ही करेगा, उसके साथ साथ वायरस भी आ जाएगा और आपका फोन स्लो हो जाएगा, वायरस आ जाएगा, फोन जल्दी खराब हो जाएगा। मान लीजिए कोई ऐसा ऐप आ गया और आपका पूरा फोन का डाटा लीक हो जाए, तो इससे अच्छा है समय समय पर आपको अपने मोबाइल को अपडेट करते रहना है। तो कैसे आप अपने मोबाइल को अपडेट करोगे जानना चाहते हो, सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और गाइज कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए दोस्तों हम बताते हैं कि किस तरीके से आप अपने फोन को अपडेट करोगे। तो उसके लिए दोस्तों हम सबके फोन के अंदर दो तरह का अपडेट होता है। एक हम सबके फोन के अंदर ये सब जितने पचास साठ एप्लीकेशन होते हैं ये एप्लीकेशन का अपडेट होता है, एक हम सबके अंदर सॉफ्टवेयर का अपडेट होता है। तो दोनों अपडेट करके आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं कि आप दोनों अपडेट कैसे करोगे। तो सबसे पहले हम आपको अभी एप्लीकेशन होता है, एप्लीकेशन का अपडेट करके दिखाएंगे। तो एप्लीकेशन का अपडेट करने के लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, उसके लिए प्ले स्टोर को आपको ओपन करना है। जब आप प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे तो यहाँ पे प्रोफाइल लोगो, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग है मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे लिख रहा है अपडेट्स अवेलेबल चौबीस अपडेट्स पेंडिंग, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितना भी आपका एप्लीकेशन अपडेट मांग रहा है उसको आपको अपडेट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे एक एक करके भी कर सकते हैं और यहाँ ऑल पे क्लिक करके ऑल भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों देख सकते हैं एक अप करके आप अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे अब एप्लीकेशन हमारा अपडेट हो रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपडेट हो जाएगा, एक एक करके ऑल पे क्लिक करेंगे तो ऑल भी हो जाएगा। उससे पहले दोस्तों आपके फोन के अंदर इंटरनेट डेटा है तो ठीक है, वाईफाई है तो ठीक है, प्ले स्टोर में आकर आप अपने फ़ोन का एप्लीकेशन का अपडेट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, बैक जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट करने के लिए उसके लिए सेटिंग पे क्लिक करना है। जब आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका सेटिंग कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों सेटिंग कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है software update. हो सकता है आपके फोन के अंदर ये सेटिंग सिस्टम अपडेट के नाम से देखने को मिले, इस पे आपको क्लिक करना है। अगर ये सेटिंग देखने को नहीं मिले तो यहाँ सर्च बार है, सर्च बार पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है software update या सिस्टम अपडेट के नाम से अगर आप डालोगे तो यहाँ पे ये सेटिंग देखने को मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों software update के नाम से ये सेटिंग आ गया। तो यहाँ पे चाहे आपके पास सस्ता फोन हो चाहे महंगा फोन हो, हर किसी के फोन के अंदर ये software update वाला ये सेटिंग होता है। तो देखिए लिख रहा है यहाँ पे वर्जन अप टू डेट। यहाँ पे देखिए हमारा फोन ऑलरेडी अपडेट है। अगर आपका phone update नहीं होगा तो यहाँ पे अपडेट लिखेगा दो सौ एम बी, तीन सौ एम बी, पाँच सौ एम बी, एक जी बी, दो जी बी, इस तरीके से अपडेट मांगेगा। तो आपको यहाँ फ्यूचर पे क्लिक करना है और जैसे आप फ्यूचर पे क्लिक करेंगे तो आपका फोन ऑलरेडी अपडेट होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा फोन अपडेट है, इसलिए हमारा फोन यहाँ पे दोस्तों अपडेट नहीं मांग रहा है, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको यहाँ पे फ्यूचर पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जैसे आप फ्यूचर पर क्लिक करेंगे आपका फ़ोन ऑलरेडी अपडेट होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद आपका फ़ोन स्विच ऑफ होगा, उसके बाद आपका फ़ोन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों हम वीडियो में इसी बता कि आप अपने फ़ोन को कैसे अपडेट करोगे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।